क्या मुस्लिम पक्ष को अपना बड़ा दिल दिखाना चाहिए? ये चर्चा चल पड़ी है ज्ञानवापी को लेकर।
जब बात इंसाफ की आए तो बड़ा दिल तो जो अदालत कहती है उसको स्वीकार कर लेना और उसके बाद इस तरह की बात ना करना कि हमारे पक्ष में फैसला नहीं आया तो खून की नदियां बहेंगी। दिल्ली की सड़कों पे किसी ने कहा था पिछले फैसले में, हमने कभी नहीं कहा, हमने डिसएग्री किया और यही भारत की खूबसूरती है। अभी, अ, महाराज जी ने कहा कि उनका ये विश्वास है कि सबको शंकर जी ने बनाया और मेरा विश्वास है कि अल्लाह ने पूरी कायनात को बनाया, आदम अलैहिस्सलाम पहले इंसान है। यही भारत की खूबसूरती है कि वो भी अपनी आस्था व्यक्त करें, हम भी अपनी आस्था व्यक्त करें। लेकिन सवाल यह है कि जो जजमेंट दिया गया पहले से तय कर लेंगे, जब पहले से मैटर पूरा डिस्प्यूटेड है तो ये क्या जल्दबाजी है कि आज ही डिसाइड कर देना है? डिसाइड करना है तो अपील के लिए टाइम दे, देना है। दूसरी, जब 93 की बात की जाती है, 93 में क्या वहां मूर्ति के साथ पूजा हो रही थी? नहीं हो रही थी। इसीलिए हमने इंतजामिया कमेटी से बात किया और कहा कि हम लोग इसमें, अ, सुप्रीम कोर्ट तक जाएंगे। क्या रिपीटेशन ऑफ बाबरी मस्जिद होगा? क्या डिमोलिशन होगा? किस तरफ जा रहे हैं हम? यहीं से शुरुआत हुई थी। पहले मूर्ति रखी गई, फिर दरवाजा खोला गया और फिर कहा गया कि प्रकट हुए, और जो प्रकट हुई मूर्ति बताई गई उसको प्राण प्रतिष्ठा में इस्तेमाल नहीं किया गया, जो ये प्रमाणित करता है। वही चीज रिपीट की जा रही है।
वो मूर्ति भी गई है वहां पर, दोनों मूर्तियां वहां पर हैं।
वही वही
शादाब जी दोनों मूर्तियां हैं, नहीं पता है तो मत बोलिए ना, जो नहीं पता है मत बोलिए।
नहीं, मैं ब-, मैं बता रहा हूं उसको, उसको क्या अब टेन सेकंड लीजिए, टेन सेकंड लीजिए।
अंजना जी, मूर्ति
क्या सुन ले,
दोनों
प्रकटीकरण के बारे में बताया किसने था?
नहीं बीच में मत बोलिए, आ, मैं आपके बीच में नहीं बोला।
ठीक है, वो बोलने दीजिए, दोनों मूर्तियां
हाँ, क्या उस वक्त जब एफआईआर की गई तो क्या नहीं लिखा गया था कि चोरों की तरह मूर्ति रखी गई? क्या दरवाजे जो खुलवाए गए थे वो सही था?
किसने कहा था?
अगर सुन लीजिए, अगर वहां नमाज हो रही होती,
अरे वो
एफआईआर की बात कर रही
अगर
मुस्लिम था
है,
मस्जिद,
कांस्टेबल,
कौन सी एफआईआर की बात कर रही है?
मस्जिद को गुंडे नहीं गिराते तो क्या फैसला यही है?
एक एक कर, एक एक,
नहीं, कांस्टेबल था, कांस्टेबल मुस्लिम था, उसने बताया।
अगर मस्जिद को गुंडे गिरा, आप बीच में मत बोलिए, आप, मैं आपके बीच में नहीं बोला, अभी बोला था अंजना जी ने कि बीच में इंटर, आप अपनी,
आप गलत बोलेंगे ना,
बीच में नहीं, बीच में अपने अपने बारे में बोलिएगा, हाँ पूरा कीजिए जल्दी से, दो लाइन।
अपने समय पे अपनी बात रखिएगा, अपनी बात रखिएगा। जब अगर बाबरी मस्जिद को गुंडे शहीद नहीं करते तो क्या यही फैसला आता?
फिर आप फिर आपत्तिजनक बात कर रहे हैं।
और क्या गारंटी है कि इसी तरीके से कोई गुंडे भारत के संविधान की धज्जियां उड़ा करके इस मस्जिद को शहीद नहीं
अंजना जी, ये गलत
ठीक है, एक रिएक्शन
करेंगे?
शब्द है, ये शब्द गलत है।
आपसे ले लेते हैं उसके बाद से। फैज खान साहब,
बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतन मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। बिरादरान हिंद, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। जय श्री राम, हर हर महादेव। एज ए मुस्लिम, शशांक ने क्या किया, पुष्यमित्र शुंग ने क्या किया, विक्रम चोल ने क्या किया, ये कहने का अधिकार हमें नहीं। सुन्नी और शिया के नाम पर, अहमदिया के नाम पर कितने कत्ले आम होते हैं, उस पर चर्चा करें और उसका सॉल्यूशन खोजें एज ए मुस्लिम सबसे पहले। दूसरी बात ये, पैगंबर हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अमीन कहा गया है, अमानतदार, सादिक कहा गया है, सच्चा यानी सदा सच बोलना और अमानत में ख़यानत ना करना, इस्लाम की यही सीख है। तो जिसकी जो अमानत है, जिसका जो हक है, वो उसे दे देना इस्लाम है। तो हम अपने इस्लाम को जिताएं, या अपनी जिद को जिताएं। इस्लाम को जिताना है तो जिसका जो हक है दिखाई दे रहा है, पश्चिमी दीवार मंदिर की है, नंदी का मुख मस्जिद की तरफ है, एएसआई की रिपोर्ट स्पष्ट कह रही है। तो जिसका जो हक है वो दे दीजिए और इस्लाम को जिताइए। नहीं देंगे तो अपनी जिद को जिताइए, इस्लाम हार जाएगा, मुसलमान जीत जाएगा, कोई मतलब नहीं होगा। इसलिए मेरी यह गुजारिश है कि उन्नीस सौ उनचास में किसी सनातनी ने नहीं, हवलदार अब्दुल बरकत को रामलला ने दर्शन दिए। जो बाल रूप आप देखते हैं ना, अभी प्राण प्रतिष्ठा हुई, मैं भी था, साढ़े सात हजार आमंत्रित लोगों में, पूरी दुनिया के 800 करोड़ लोगों में जो साढ़े सात हजार लोग आमंत्रित थे, उसमें एक सौभाग्यशाली व्यक्ति मोहम्मद फैज़ खान भी था। 22 तारीख को हवलदार और अब्दुल बरकत का बयान मैंने देखा।
आपके आपके खिलाफ फतवा तो नहीं निकला है, आपके खिलाफ फतवा तो नहीं है, क्योंकि जो इमाम ऑर्गेनाइजेशन के हेड है उनके खिलाफ तो फतवा निकल गया है कि क्यों गए वहां पर।
हवल नहीं, अभी मेरे खिलाफ फतवा नहीं आया। और हम, हमारा, हमारा ये मानना है अल्लाह अकबर, अल्लाह सबसे बड़ा है।
सौभाग्यशाली हैं आप।
व तो इज्जु मन तशा व तो जिल्लू मन तशा, इज्जत जिल्लत अल्लाह के हाथ में है। ये फतवों से हम डरते नहीं हैं। हम सबके पूर्वज सनातनी हैं। मुसलमानों के सरनेम चौहान, भट्ट, भाटी, चौधरी, त्यागी, पटेल होते हैं। इनमें से कोई भी सऊदी अरब से नहीं आया है। तो पूर्वजों के मजहब से हमको इतनी नफरत नहीं करनी है। इबादत से हम सब मुसलमान हैं, पूर्वजों से हम सब सनातनी हैं। तो एक मंदिर यदि कोर्ट केस से लड़कर लेना पड़ा तो बाकी काशी और मथुरा हम बड़ा दिल करके, खुला दिल करके देश में अमन मोहब्बत भाईचारे के लिए दे दे। ये मेरी मुस्लिम भाइयों से गुजारिश।
सरवर साहब, आपकी राय इससे पहले कि हम सवाल लें। सरवर साहब, उनके सुझाव पर आपकी राय।
सबसे पहले इतने बड़े प्लेटफॉर्म पर अंजना जी आपने समय दिया, मैं इसके लिए शुक्रगुजार हूं आपका।
धन्यवाद।
और आपने दर्शक दीर्घा में भारत के भविष्य को बुलाकर रखा। जाहिर सी बात है पूरा देश तो देखता ही है, लेकिन ये बिल्कुल फेस टू फेस देख रहे हैं, सुन रहे हैं, तो जो कुछ हम लोग आपस में डिस्कस करते हैं उसका असर इनके ऊपर भी पड़ता है। और ये जाएंगे समाज में तो फिर उसी तरह की बात करेंगे, इनकी एक्टिविटी वैसी हो जाएगी। बिल्कुल एक बात नोट कर लेने का है पूरे देश के मुसलमानों को भी और हिंदुओं को भी कि कोई ना यहाँ से भगा रहा किसी को और ना कोई भगा सकता है किसी को, और ना कोई जा रहा है ना कोई जा सकता है। सबको यहीं रहना है, इसी देश में रहना है और सब एक दूसरे का पड़ोसी है। भारत का जो भौगोलिक और सामाजिक संरचना है वो दर्शाता है कि हम एक दूसरे के बिना बिल्कुल अधूरे हैं। हमारा व्यापार, हमारी शिक्षा, हर कॉलेज में आप लोग भी पढ़ रहे होंगे, कोई ना कोई मुस्लिम भी छात्र आपके साथ होंगे या तो शिक्षक मुस्लिम आपके होंगे। तो ये संबंध खत्म होने वाला है ही नहीं, चाहे वो व्यापारिक संबंध हो, सामाजिक संबंध हो। हाँ, आस्था का मामला है। देखिए, एक बड़ा फैसला हुआ है जिस पर बिल्कुल डिस्कशन अब नहीं होना चाहिए। पढ़े लिखे लोग उसको पढ़ भी रहे हैं, रिपीट कर भी रहे हैं कि क्या सुप्रीम कोर्ट ने कहा था, और उसका उत्सव भी अब हो गया, देश ने उसको खूब बखूबी मनाया भी, पूरी दुनिया ने देखा भी। ये हिस्टोरिकल डिस्प्यूट है, लेकिन इसका हल अगर डायलॉग से नहीं होता है तो नो डाउट कोर्ट का जो प्रोसेस है उसको होने दिया ना, दिया जाना चाहिए।
हम्म।
कोई भी संगठन अगर कोई भी, मैं कह रहा हूं इसमें मुस्लिम हिंदू की बात नहीं है, कोई भी देश का संगठन जो अपने आप को किसी धर्म विशेष का अगुआ नेता मानता है, वो यदि यह आह्वान करता है कि बंद करो, हड़ताल करो, तोड़ दो, मार दो, चल दो, निकल लो, समझ लीजिए वो देशद्रोही है। बिल्कुल शांति से, प्यार से, भाईचारे के साथ हम कोर्ट का जो प्रोसेस है उसको पूरा करेंगे।
ठीक,
निसंदेह हमको ये लग रहा है कि फैसला तो होना सुप्रीम कोर्ट में ही है, सबको पता है देश में कि जाना आखिरी में सुप्रीम कोर्ट ही है।
मतलब अभी लटकेगा कई साल।
हाँ होगा, वो तो वो चलेगा, वो को, कोई पक्ष पीछे हटता नहीं है।
ठीक,
चलिए उनकी संतुष्टि के लिए हम कहते हैं कि वहां तक जाइए भी, लेकिन कम से कम प्यार देश का वातावरण नहीं बिगाड़िए।
चलिए दो तीन सवाल बच्चों के लिए।
अ, नमस्कार, मेरा नाम नमन शर्मा है। सर, जो, अ, मस्जिद का जो, अ, पक्ष ले रहे हैं उनसे मैं सवाल करना चाहूंगा कि मासीर आलमगिरी ट्रांसलेटेड बाय जगन्नाथ सरकार लिख रहे हैं, जिन्होंने औरंगजेब के ऊपर लिखा है, वो कह रहे हैं on Thursday the second September 1669 it was reported that according to the emperor's command his officers had demolished the temple of Vishwanath at Kashi. तो इस पे आप क्या कहना चाहेंगे सर?
ठीक, दोनों को जवाब देना चाह रहे हैं। हाँ हाँ हाँ।
मैं एक सेकंड में बोल दूं, देखिए मैं फिर कह रहा हूं, हिस्टोरिकल डिबेट है ये। बी एल पांडे की लिखी किताब, गुप्ता जी की लिखी किताब, अगर आप उसको पढ़ेंगे तो मसीर आलमगिरी पीछे चला जाएगा। मैं कह रहा हूं यह है डिस्प्यूट।
आप में से चारों में से कोई गया है क्या काशी?
नहीं, मैं गया हूं, बिल्कुल बिल्कुल देखा हूं।
आप गए हैं? पश्चिमी दीवार देखी है? क्या दिखता है उसमें?
मैं कह, उस कैमरे के सामने कह रहा हूं आपके हिस्टोरिकल डिस्प्यूट है।
नहीं नहीं, आप बता नहीं रहे, भाग रहे हैं ये सब शब्द।
नहीं नहीं, भागने की बात नहीं है।
हिस्टोरिकल डिस्प्यूट है। एक सेकेंड, पश्चिमी दीवार में आपको क्या दिखता है?
जो लोग नहीं गए हैं वो भी जो वीडियोस आपके देखते हैं वो भी समझ जाते हैं कि दीवार क्या कह रही है।
सरवर साहब वो सब सब छोड़ दीजिए, सब छोड़ दीजिए। क्या कह रही है दीवार?
दीवार बिल्कुल कह रही, चीख चीख करके, वो पुराना कंस्ट्रक्शन मंदिर नुमा है जो, बिल्कुल हाँ, उस दीवार को कोई इनकार ही नहीं कर सकता है।
कह रही है ना? तब तो,
लेकिन यही मैं कह रहा हूं कि हिस्टोरिकल डिस्प्यूट है।
तब तो फैज खान ठीक कह रहे हैं कि कहीं ऐसा ना हो कि मुसलमान जीतने की आड़ में इस्लाम को हरा दें, क्योंकि मस्जिद अगर मंदिर की दीवार के साथ है तो ये कैसे इस्लाम में तो वहां पर फिर इबादत कबूल नहीं होती है, ऐसा मैंने सुना।
ये तो बड़ी खूबसूरती भारत की है कि मंदिर की दीवार मस्जिद की दीवार एक हो जाए।
अच्छा, मतलब सारे मान रहे हैं कि मंदिर की दीवार है, चारों मान रहे हैं।
वो ये
ये न, सरकी नवाबों ने बनाई थी चौदहवीं सदी में।
हाँ।
उसके 1500 साल बाद अकबर ने उसको डेवलप कराया, मानसिंह ने और टोडरमल ने उसको डेवलप किया, उसके बाद औरंगजेब ने डेवलप किया। अगर उसमें जरा भी कोई शक होता तो औरंगजेब के जमाने में उसमें कुछ भी नहीं रहता।
हाँ,
ये हमारे देश की खूबसूरती है, ये भाईचारा है, देश की एकता है। और एक तरफ मंदिर बना रहे थे टोडरमल, जो मंदिर बना हुआ है बराबर में, और दूसरी तरफ ये मस्जिद बना रहे थे। ये मस्जिद और मंदिर, इसके अलावा भी एक आप बनारस गई हैं तो धरौला मस्जिद है,
और ये तहखानों में जो टूटे हुए टुकड़े हैं पिलर्स के, ये सब ये सब भी उन्होंने शोभा के लिए बनाया था।
वो वो कचरा था, वो वो मैडम वो कचरा था, कचरा भरा हुआ था, उसमें क्या क्या चीज भरी हुई थी, कोई
अरे कुछ तो सोच के बोलिए ना, क्या आप
अब देखिए ये मंदिर तोड़
मूर्ति
जहां पूजा हो रही
के कचरा,
पूरी पूरी मूर्ति भी तो नहीं,
है आप उसका
मंदिर तोड़ के कचरा है वहां।
मूर्ति नहीं जो उसमें निकला है, उसके अंदर जो
मैं मैं
ऐसा मत
निकला है कचरा है,
मैं मैं अंजना जी मैं
बोलिए ना, ऐसा शब्द मत बोलिए।
उसके अंदर जो नीचे भरा हुआ था,
कुछ कहना चाहता हूं।
टूटे हुए अवशेष बोलने में आपको क्या दिक्कत हो रही है?
टूटे हुए अवशेष है, मैं कह रहा हूँ ना, उसके अलावा भी कूड़ा बहुत था, बहुत उसके अलावा नहीं, बात मैडम कचरा नहीं है।
हाँ, तो आप क्या, तो दिमाग में कचरा हो तब ऐसे शब्द निकलते हैं, ऐसा नहीं बोलना चाहिए, बचना चाहिए, बचना चाहिए, बचना चाहिए। मैंने शुरू में ही कहा था कि एक दूसरे के धर्म का सम्मान करके भी बात हो
देखिए
मैंने ये कहा मूर्ति खंडित थी और कच, उसके साथ कचरा था, मैंने
सकती है। आप अवशेष कहिए ना। हाँ,
दे,
ये कहा आप उसको
पर ये चारों मान रहे हैं लगभग कि वो मंदिर की दीवार है, चारों मान रहे हैं।
देखिए नहीं दे, देखिए वो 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 सेकुलरिज्म की निशानी है,
मंदिर में कोई है नहीं तो दीवार कैसे हो जाएगी?
अच्छा,
वो सेकुलरिज्म की निशानी है। एक सवाल है मेरा सभी लोगों से, आपसे भी है,
हाँ, एक मिनट शादाब जी, शादाब जी
हाँ,
मैं एक एक सवाल है मेरा, नहीं नहीं एक।
नहीं, आप रुक जाइए, शादाब जी की बारी है, आप रुक जाएं शादाब जी।
म-, मस्जिद और मंदिर आज भी साथ हैं, पहले भी साथ रहे हैं।
हाँ,
सवाल यह है, तो आप सुन लीजिए, अगर एक हजार साल पहले हिंदुस्तान के बहुत सी जगहों पर मंदिर होंगे, वो हट गए होंगे किसी वजह से, वहां आज दूसरा स्ट्रक्चर होगा, तो पांच सौ साल पहले, आठ सौ साल पहले क्या था?
वो दीवार आपसे क्या कहती है शादाब जी?
अगर उस डिबेट में जाएंगे, जब हमने ये तय कर लिया कि नाइनटीन फोर्टी नाइन के बाद प्लेसेस ऑफ वर्शिप एक्ट के अकॉर्डिंग जो है वो रहेगा, हमने जब ये स्वीकार कर लिया, उस टाइम भी सब लोग थे ना, और नाइंटी थ्री में क्लेम किया जाता है कि बंद कर दिया गया। क्या राजनाथ जी, अ, चीफ मिनिस्टर नहीं बने उसके बाद? उन्होंने भी स्टार्ट नहीं किया ना उसको।
सिंह भी बने।
कल्याण सिंह जी रहे ना, उन्होंने स्टार्ट नहीं किया। अगर मुलायम सिंह जी गलती किए तो राजनाथ जी और कल्याण जी ने उसको रिवाइव नहीं किया, तो ये प्रमाणित करता है कि क्रिएट किया जा रहा
नहीं नहीं नहीं, वो ना, ये फैक्चुअली इनकरेक्ट बात करें। मैं मैं क्या
ठीक है, रुक जाए, एक से एक
है
कहना चाह रहा हूं, सुनिए अंजना जी,
सेकंड, एक दो सवाल
पुरानी चीजों,
लगातार
ले लेते हैं उसके बाद आप जवाब दीजिए।
उन चीजों में जाएंगे तो नुकसान होगा।
लगातार गलत बात है।